हेलो फ्रेंड्स, होपफुली आप सभी लोग अच्छे होंगे। सो, यहाँ पे आ, हम प्रोसेस को कंटिन्यू करते हैं एलपीपी में। मैंने लास्ट वीडियो में आपको बताया भी था कि नेक्स्ट वीडियो में, मतलब इस वीडियो में हम लोग फॉर्मेशन ऑफ एलपीपी इस पे कुछ एग्जांपल्स करेंगे। और आपको मैं बता दूं कि यहाँ से क्वेश्चंस बनते हैं, ठीक है ना। आपको एलपीपी दे, मतलब एक प्रैक्टिकल प्रॉब्लम देगा इंडस्ट्री से। एक्चुअली ये क्या है, मैन्युफैक्चरिंग बेस्ड है, मतलब इंडस्ट्रीज पे ये क्वेश्चन है, मैन्युफैक्चरिंग पे। तो कई टाइप के क्वेश्चंस मैंने आपको बताया था, जैसे मैन्युफैक्चरिंग हो गया, एलोकेशन प्रॉब्लम हो गया, डाइटिंग प्रॉब्लम, बहुत सारे प्रॉब्लम्स हैं जो एलपीपी पे बेस्ड हैं रियल लाइफ के। तो आपको करना क्या होता है कि ऐसे एक्चुअल प्रॉब्लम्स होंगे, आपको इनका mathematical formulation that means LPP बनाना होता है, ठीक है। सो क्वेश्चन जब भी आएंगे इस तरह से लैंग्वेज होगा, थोड़ा बड़ा दिखेगा क्वेश्चन, घबराना नहीं होता है, बहुत आसान होता है एलपीपी बनाना। देखिए मैंने आपको लास्ट जो वीडियो थी उसमें जो इंट्रोडक्शन में बताया था ना कि मेरा एक ऑब्जेक्टिव फंक्शन होता है। ऑब्जेक्टिव फंक्शन को जनरली हम लोग जेड से रिप्रेजेंट करते हैं और इस ऑब्जेक्टिव फंक्शन को या तो मैक्सिमाइज करना होता है या फिर जो है मिनिमाइज करना होता है। क्या? या तो मैक्सिमाइज करना होगा ऑब्जेक्टिव फंक्शन को या तो मिनिमाइज करना होगा। इसी को हम क्या बोलते हैं, ऑप्टिमाइजेशन ऑफ जेड। अब सीधी सी बात है, मैंने बोला था चूंकि एलपीपी बनाना है तो लास्ट वीडियो का जो इंट्रोडक्शन था उसमें मैंने बताया था कि यहाँ पे हम कुछ वेरिएबल्स चूज करते हैं x1, x2 अपने से ना क्वेश्चन के अकॉर्डिंगली। तो यहाँ पे जो वेरिएबल्स हैं, ठीक है ना, उनके टर्म में इस z को, मतलब जो मेरा ऑब्जेक्टिव फंक्शन है उसको एक्सप्रेस करते हैं, ठीक है ना। तो मान लीजिए x1 plus x2 लिख दिया, तो ये इनको क्या बोलते हैं, ये जो वेरिएबल्स इंट्रोड्यूस कर रहे हैं इनको बोलते हैं डिसीजन वेरिएबल। फिर मैंने आपको बोला था सब्जेक्ट टू आता है, कुछ कॉन्स्ट्रेंट्स होंगे, जैसे for example x1 plus x2 less than और इक्वल टू फाइव, ठीक है। तो ये इस तरह के जो इक्वेशन, इस तरह के जो आ, आ, मतलब मॉडल बनता है या मैथमेटिकल फॉर्मुलेशन होता है, उसी को हम क्या बोलते हैं, ये जो गिवन एक्चुअल प्रॉब्लम है ना, इसका एलपीपी फॉर्मेशन। समझ में आ गया? तो करना क्या होगा, पहले फिर से समझ लीजिए, ये चीजें ऑलरेडी मैं लास्ट वीडियो में एक्सप्लेन कर चुका हूं। आपको क्वेश्चन के अकॉर्डिंगली ये डिसीजन वेरिएबल्स चूज करना होता है, जितने भी डिसीजन वेरिएबल्स लेना है x1 x2। फिर क्वेश्चन को देख के आपको वहां से ऑब्जेक्टिव फंक्शन डिफाइन करना होता है, मतलब जो एक्चुअल प्रॉब्लम है उस, उस प्रॉब्लम में मेरा मेन ऑब्जेक्टिव क्या है, प्रॉफिट या प्रॉफिट को मैक्सिमाइज करना है, कॉस्ट को मिनिमाइज करना है, उसके अकॉर्डिंगली हम ये ऑब्जेक्टिव फंक्शन बना लेते हैं जो कि लीनियर होगा।
और फिर उसके बाद मैंने बोला था ना कॉन्स्ट्रेंट्स, मतलब कुछ रेस्ट्रिक्शंस होते हैं, उनको हम देखेंगे, या तो इनइक्वलिटी फॉर्म में आते हैं या तो इक्वेशन फॉर्म में आएंगे, डिपेंडिंग ऑन द क्वेश्चन। समझ में आ गया? तो क्वेश्चन को पहले देखिए, ऑब्जेक्टिव क्या है वो पहचानिए, कितने डिसीजन वेरिएबल्स लगेंगे वो पहचानिए, और फिर कंडीशंस या कॉन्स्ट्रेंट्स क्या हैं उनको पहचानिए, और इस तरह से आपको फॉर्मुलेशन कर देना है। ठीक है, तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं। पहले क्वेश्चन को पढ़ते हैं। क्वेश्चन जो बोल रहा है कि a manufacturer produces two types of models P1 and P2। मतलब ऐसा समझिए ना कि आप ही हैं, मैं हूं, हम मैन्युफैक्चरर हैं और हम, हम जो है दो टाइप के प्रोडक्ट प्रोड्यूस करते हैं। वो यहाँ पे लिखा है मॉडल्स के टर्म में, मॉडल्स P1 and P2। आप समझिए ये प्रोडक्ट्स P1 and P2 हैं। क्वेश्चन में ये बोला each P1 model requires 4 hours of grinding and 2 hours of polishing. तो बोल क्या रहा है ना कि जो ये प्रोडक्ट P1 है, जिसको मॉडल वन, अ, P1 बोल रहा है, इस प्रोडक्ट P1 को प्रोड्यूस करने के लिए मैंने आपको बोला था ना कि जैसे जब मैन्युफैक्चरिंग करते हैं तो कुछ चीज़ें की ज़रूरत पड़ती है ना, मशीन्स की ज़रूरत पड़ेगी। तो ये बोल रहा है ना कि इ-, इसका एक यूनिट प्रोड्यूस करने के लिए 4 आवर्स ग्राइंडिंग, ठीक है ना, ग्राइंडिंग मतलब ग्राइंडिंग आप समझते हैं उसको, मतलब जैसे पत्थर है उसको काटना होता है ना, मतलब, अ, और उसके बाद शेप देना और उसके बाद पॉलिश करना, ठीक है ना। तो 4 आवर्स ऑफ ग्राइंडिंग लगता है एंड 2 आवर्स ऑफ पॉलिशिंग इस प्रोडक्ट P1 के एक यूनिट को प्रोड्यूस करने में। Whereas each model P2 requires 2 hours of grinding and 5 hours of polishing. समझ में आ गया? ये पूरा बनाने का, एक यूनिट बनाने का मतलब P1 को अगर मुझे बनाना है तो 4 hours of grinding and 2 hours of polishing. उसी तरीके से P2, ये P1 था, P2 के लिए क्या रिक्वायर्ड है, 2 hours of grinding and 5 hours of polishing. अब बोल रहा है कि द मैन्युफैक्चरर हैज, अब देखिए रिस्ट्रिक्शन यहां से समझ में आएगा, द मैन्युफैक्चरर हैज 2 ग्राइंडर्स, दो ही ग्राइंडर्स है उसके पास, एंड 3 पॉलिशर्स। मतलब क्या हुआ, एक मशीन है ना ये ग्राइंडर, तो उसके पास कैपेसिटी क्या है, दो ही ग्राइंडर्स हैं और 3 जो है पॉलिशर्स हैं। अब यहाँ पे मेन क्वेश्चन ध्यान दीजिए, each grinder works 20 hours a week. क्या बोला है कि जो एक ग्राइंडर है ना वो 20 आवर्स मतलब 20 घंटे ही एक वीक में काम कर सकता है, ये ग्राइंडर का रिस्ट्रिक्शन है। And each polisher weeks, uh, works for 30 hours a week. एक वीक में यहाँ पे जो एक पॉलिशर है ना वो केवल 30 आवर्स काम कर सकता है, ये ग्राइंड पॉलिशर का रिस्ट्रिक्शन है। तो यहाँ से रिस्ट्रिक्शन समझ में आ गया। अब क्वेश्चन पे आते हैं, एक्चुअल आगे बढ़ते हैं। Profit on a P1 model is rupees three and a P2 model is rupees four. अब यहाँ पे क्या बोला है कि अगर एक यूनिट P1 का प्रोड्यूस करते हैं, उस पे मतलब सेल करेंगे तो रुपीज तीन का प्रॉफिट होता है, और P2 का एक यूनिट सेल करेंगे तो रुपीज फोर का प्रॉफिट होता है। Whatever is produce in a week, in a week जो कुछ भी बात करा एक वीक में बात करा, is is sold in the market. ये बोला जितना भी प्रोड्यूस होगा वो मार्केट में बिक जाता है। ये आपका एजम्पशन है और हर क्वेश्चन में यही देता है मैन्युफैक्चरिंग प्रॉब्लम में कि आप ये एज्यूम करिए कि जितना प्रोड्यूस करेंगे या तो वो पर डे बोलेगा, पर वीक बोलेगा या पर मंथ देता है। तो यहाँ पे पर वीक दिया है, तो जितना प्रोड्यूस होगा मार्केट में बेच देता है। How should the manufacturer allocate his production capacity. देखिए बोला ना कि कैसे वो एलोकेट करे प्रोडक्शन कैपेसिटी को। अब प्रोडक्शन कैपेसिटी को मतलब क्या हुआ कि वो कितने यूनिट P1 का प्रोड्यूस करे और कितने यूनिट P2 का प्रोड्यूस करे यूजिंग ग्राइंडर्स और पॉलिशर जो मशीन्स है उसके, to the two types of model so that he may make the maximum profit in a week. समझ लीजिए। तो यहाँ से अब आपको समझ में आ गया कि मेरा मेन ऑब्जेक्टिव क्या है, प्रॉफिट को मैक्सिमाइज करना। यहाँ से ऑब्जेक्टिव फंक्शन की बात कर रहा था ना, तो मेरा ऑब्जेक्टिव फंक्शन क्या हो गया, प्रॉफिट जो बनेगा उसको मैक्सिमाइज करना है, ठीक है ना। ऑब्जेक्टिव मेरा ये बन गया। लेकिन मेरे पास रिस्ट्रिक्शंस है। क्या मेरे पास दो ही ग्राइंडर्स है, ये रिस्ट्रिक्शन यहाँ से आएगा, दो ही ग्राइंडर्स हैं और थ्री पॉलिशर्स हैं। और इसमें भी रिस्ट्रिक्शन क्या है, एक ग्राइंडर जो है ट्वेंटी आवर्स और एक पॉलिशर जो है थर्टी आवर्स अ वीक काम कर सकते हैं, ठीक। तो बस अब क्वेश्चन आपने पहचान लिया कि मेरा ऑब्जेक्टिव फंक्शन क्या है, मैक्सिमाइज करना है प्रॉफिट को। मेरे पास रिस्ट्रिक्शन क्या है, ये मशीन्स जो है ना पर वीक एक मशीन, देखिए ग्राइंडर 20 आवर्स काम करता है तो दो ग्राइंडर्स कितने करेंगे, तो twenty into two, forty hours मेरे पास अवेलेबल है टोटल ग्राइंडर्स के लिए। दोनों ग्राइंडर्स अगर वर्क करेंगे एक वीक तो 40 आवर्स। एक पॉलिशर अगर एक वीक में 30 आवर्स जाता है तो थ्री पॉलिशर कितने हो जाएँगे, यहाँ से देखिए 90 आवर्स, मतलब 90 आवर्स मैं केवल यूज कर सकता हूँ सारे पॉलिशर्स को, और को यूज करने के बाद मैं काम कर सकता हूँ 90 आवर्स, और जितने भी मेरे ग्राइंडर्स हैं उनको यूज करके पर वीक में 40 आवर्स काम ले सकता हूँ। यहाँ से रिस्ट्रिक्शन बन गया, ठीक, समझ में आ गया। तो क्वेश्चन जब करते हैं आप ना तो बड़े, बड़े आराम से आपको करना होता है। अब ध्यान दीजिए यहाँ पे कैसे लिखते हैं। देखिए यहाँ पे जब प्रॉब्लम करते हैं ना, क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, मतलब एलपीपी जब बनाते हैं तो इस तरीके से जो मैं जैसे मैं करता हूं मैं आपके पास सीधे ट्रांसफर कर रहा हूं। यहाँ पे लिख लीजिए प्रोडक्ट P1 और यहाँ पे लिख लीजिए प्रोडक्ट P2।
ठीक, यहाँ पे लिख लीजिए ग्राइंडर ना, या लिख दीजिए ग्राइंडिंग, और यहाँ पे लिख लीजिए पॉलिशिंग, पॉलिशिंग, ठीक है ना। आपका ऊपर दिया हुआ है ना कि पॉलिशिंग भी यूज होता है, तो यहाँ पे हो गया पॉलिशिंग। मतलब क्या हुआ कि P1 के लिए एक यूनिट प्रोड्यूस करूँगा तो ग्राइंडिंग की जरूरत पड़ेगी, पॉलिशिंग की जरूरत पड़ेगी। और यहाँ पे लिख लीजिए profit per unit, profit per unit. अब इस तरह से क्या करना है आपको, एक, एक ना आप, अ, मैट्रिक्स समझिए, मैट्रिक्स बना लीजिए, ठीक है ना, यहाँ पे ऐसे, और देखिए कितने आसानी से आप क्वेश्चन को कर ले जाएँगे। अब यहाँ पे आप लिख दीजिए थोड़ा नीचे कैपेसिटी, आप लिख दीजिए ना कैपेसिटी। कैपेसिटी मैं किसकी बात करता हूँ, ये ग्राइंडिंग मशीन्स का और पॉलिशिंग का, यहाँ पे पर वीक कैपेसिटी पर वीक आप लिखिएगा ना, पर वीक, क्योंकि हम जो कुछ भी कैलकुलेट कर रहे हैं एक वीक में। चलिए अब क्वेश्चन के अकॉर्डिंगली चलते हैं। प्रोडक्ट जो P1 है या मॉडल P1 है उसको, उसका एक यूनिट प्रोड्यूस करने के लिए कितने आवर्स की ग्राइंडिंग चाहिए, ठीक है ना। ग्राइंडिंग पर आवर लिख दीजिए तो भी समझ में आता है, और यहाँ पे भी पर आवर। तो P1 uni-, अ, प्रोडक्ट का एक यूनिट प्रोड्यूस करने के लिए यहाँ क्वेश्चन में लिखा है 4 hours of grinding and 2 hours of polishing. तो 4 hours of grinding and 2 hours of polishing, ये हो गया क्वेश्चन के अकॉर्डिंगली मैंने बनाया कि प्रोडक्ट P1 का को प्रोड्यूस कर, एक यूनिट प्रोड्यूस करने के लिए P1, P1 model का 4 hours of grinding and 2 hours of polishing. अब ध्यान दीजिए P2 पे आते हैं। P2 पे भी दिया है, इसका एक यूनिट प्रोड्यूस करने के लिए 2 hours of grinding, 5 hours of polishing. तो 2 hours of grinding, 5 hours of polishing, please check करिएगा, ठीक है। अब चलिए कैपेसिटी पे आते हैं। ये क्या हो गया, देखिए ध्यान दीजिएगा, तो जो ग्राइंडिंग मशीन है ना, जो दो ग्राइंडिंग मशीन्स हैं उन्हीं को तो मैं यूज करूँगा P1, आ, जो मॉडल है उसको प्रोड्यूस करने में, P2 model है उसको प्रोड्यूस करने में, क्योंकि दोनों के लिए ग्राइंडिंग की जरूरत पड़ेगी। तो पर वीक कैपेसिटी क्या है ग्राइंडिंग मशीन की, तो यहाँ पे ध्यान दीजिए <coughs> एक ग्राइंडिंग मशीन पर वीक 20 आवर्स, मेरे पास दो ग्राइंडिंग मशीन्स है तो कितना हो जाएगा 20 इंटू टू, फोर्टी आवर्स। तो ग्राइंडिंग एक मतलब टोटल जो ग्राइंडिंग मशीन है ना उसका जो कैपेसिटी है वो क्या है, 40 आवर्स पर वीक। ये मैंने इसलिए देखिए लिख दिया यहाँ पे ना, capacity per week in hours, ठीक है ना। अब आते हैं उसी तरीके से पॉलिशिंग का। पॉलिशिंग P1 का भी एक यूनिट प्रोड्यूस करूँ, P2 का भी करूँ, इन दोनों के लिए पॉलिशिंग की जरूरत पड़ेगी। तो टोटल मेरे पास पर वीक पॉलिशिंग आवर्स कितने अवेलेबल है, एक मशीन 30, तो टोटल 3 पॉलिशिंग मशीन कितने हो जाएँगे अगर पर वीक काम करेंगे, मतलब एक वीक में 90 आवर्स मैंने यहाँ पे बता दिया। तो मेरी कैपेसिटी जो है टोटल पॉलिशिंग का, मतलब पॉलिशिंग मशीन जितने हैं सबका मिला के कितना है, 90 आवर्स। प्लीज चेक करिएगा फ्रेंड्स।
अब आते इधर प्रॉफिट पर यूनिट, क्वेश्चन में यही दिया हुआ था कि अगर P1 का एक मॉडल प्रोड्यूस करेगा रुपये तीन का प्रॉफिट होता है तो ये हो जाएगा रुपीज थ्री। और अगर P2 को, आ, सेल करे ना, P1 को सेल करेगा एक यूनिट तो थ्री रुपीज का और P2 का रुपीज फोर, ये हो गया रुपीज फोर। क्लियर? मैंने ये एक टेबल बना दिया जो इंफॉर्मेशन था। अब आते हैं क्वेश्चन में यही पूछ रहा है ना कि how should the manufacturer allocate his production capacity. मतलब क्या हुआ कि ग्राइंडिंग मशीन्स का पर वीक जो 40 आवर्स अवेलेबल है, पॉलिशिंग मशीन की कैपेसिटी क्या है पर वीक 90 आवर्स है, इसको कैसे एलोकेट करें। अब ध्यान दीजिए, एलोकेट करना मतलब क्या हुआ कि कितने यूनिट P1 का प्रोड्यूस करे और कितने यूनिट P2 का प्रोड्यूस करे पर वीक। तो यहाँ पे आप जब क्वेश्चन को सॉल्व करें ये टेबल बना दीजिएगा और लिखिएगा let manufacturer, manufacturer produces, produces x1 unit of model, model P1 and x2 unit, x2 unit, units of model P2, model P2. Simple सा कि x1 unit जो है मॉडल P1 का प्रोड्यूस करता है, x2 unit जो है मॉडल P2 का। अब यहाँ पे सो वी हैव, अब लिखिए we have following, following LPP, हाँ, LPP जो कि इस एक्चुअल जो प्रॉब्लम है मेरा, आ, इंडस्ट्री से, उसका मैथमेटिकल फॉर्मेशन, इसी को तो बोलते हैं फॉर्मेशन ऑफ LPP। क्या मैंने बोला था जो फॉर्मेट होगा, ऑब्जेक्टिव फंक्शन पहचानिए, हमेशा ऑब्जेक्टिव फंक्शन को हम जेड से लिखते हैं, ठीक है ना। और ये जो ऑब्जेक्टिव फंक्शन है मतलब प्रॉफिट है, ये प्रॉफिट को रिप्रेजेंट करता है, ये क्या करता है, प्रॉफिट को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। तो चलिए, तो ये ऑब्जेक्टिव फंक्शन मेरा क्या है, जेड, जो कि प्रॉफिट है, इसको मैक्सिमाइज करना है। तो ध्यान दीजिए, एक यूनिट प्रोड्यूस करते हैं तो मेरा प्रॉफिट P1 का 3 यूनिट है, ठीक है ना। तो मुझे टोटल प्रॉफिट निकालना है ना पर वीक, मतलब इन दोनों प्रोडक्ट से। तो अगर एक यूनिट P1 का प्रोड्यूस करेगा तो rupees three, X one unit produce करेगा तो कितना हो जाएगा, थ्री इंटू एक्स वन। तो यह, ये क्या हो गया, three into x one plus एक यूनिट अगर P2 का प्रोड्यूस करेगा रुपीज फोर का प्रॉफिट होता है, तो एक्स टू यूनिट प्रोड्यूस करेगा तो कितना हो जाएगा, four x two ना। ये देखिए, ये मेरा टोटल प्रॉफिट है X one unit P one model का से और X two unit P two model से, ये मेरा प्रॉफिट हो गया, जिसको मैंने क्या बोला, जेड। अब इसी को हम क्या बोलते हैं, ऑब्जेक्टिव फंक्शन। मैंने ऑब्जेक्टिव फंक्शन बना लिया, लेकिन यहाँ पे कंप्लीट ऑब्जेक्टिव फंक्शन क्या होगा, मुझे इसको क्या करना है, मैक्सिमाइज करना है ना, प्रॉफिट को क्या करना है, मैक्सिमाइज करना है। तो max Z is equal to three x one plus four x two, ठीक है, ये मेरा हो गया ऑब्जेक्टिव फंक्शन। अब यहाँ पे क्या लिखते हैं, सब्जेक्ट टू ना, सब्जेक्ट टू, या शॉर्ट में हम एस डॉट टी डॉट लिखा करेंगे। एक बार मैंने पूरा, पूरा लिख दिया तो सब्जेक्ट टू। अब आपका रिस्ट्रिक्शन की बात है तो ध्यान दीजिए रिस्ट्रिक्शन कहाँ से आ रहा है, ग्राइंडिंग मशीन का मैक्सिमम 40 आवर्स कैपेसिटी है। अब ध्यान दीजिए, एक यूनिट प्रोड्यूस करेंगे तो ग्राइंडिंग मशीन का 4 आवर्स चाहिए, एक्स वन यूनिट प्रोड्यूस करेंगे तो कितना आवर्स चाहिए, फोर इंटू एक्स वन, तो यहाँ पे आप लिख देंगे फोर इंटू एक्स वन। ये मैं क्या कर रहा हूँ, ग्राइंडिंग मशीन की जो कैपेसिटी है उस पर प्लस मैं एक यूनिट अगर P2 का मॉडल का प्रोड्यूस करता हूं तो 2 आवर्स का चाहिए, x2 unit produce करेंगे तो कितना हो जाएगा टू एक्स टू, तो यहाँ पे हो गया टू एक्स टू। ये मैं क्या बोल रहा हूं, x one unit P one और x two unit P two का प्रोड्यूस करूंगा तो ये जो आ रहा है मेरा, इतने टोटल आवर्स क्या चाहिए मुझे, कि क्या चाहिए, ग्राइंडिंग का चाहिए। और ये देखिए कैपेसिटी मेरी क्या है, 40 आवर्स, मतलब 40 आवर्स से ज़्यादा नहीं दे सकते। तो यहाँ पे that means ये जो टोटल आवर्स आ रहा है ये एक्सीड नहीं करना चाहिए 40 को, तो लेस देन और इक्वल टू 40 आपने कर दिया। प्लीज चेक करिएगा फ्रेंड्स, ठीक है। तो ये ग्राइंडिंग से आ गया कंडीशन। अब यहां से आते हैं, दोनों को प्रोड्यूस करने में पॉलिशिंग भी चाहिए। एक यूनिट मैं P1 model produce करता हूं, 2 आवर्स ऑफ पॉलिशिंग चाहिए, और अगर x1 unit आप प्रोड्यूस करेंगे तो क्या हो जाएगा, टू एक्स वन प्लस। अब पॉलिशिंग पे कंडीशन, एक यूनिट मॉडल P2 के लिए पॉलिशिंग कितना जरूरत पड़ेगा, 5 आवर्स का, और अगर x2 unit करेंगे तो five x two, so this will be five x two and this is less than और इक्वल टू कितना टोटल आवर्स है यहाँ पे, 90 आवर्स, तो यहाँ पे हो गया 90। मैं समझा पाया कि नहीं फ्रेंड्स, प्लीज बोलिएगा, ठीक है। अब चलिए यहां तो क्लियर हो गया होगा। अब, अब यहां से क्या करेंगे कि ये मेरा पूरा फॉर्मेशन हो गया, लेकिन ध्यान दीजिए एक चीज और यहाँ पे होता है, ये जो x1 x2 unit है ना, तो इसका जो रिस्ट्रिक्शन है ये कभी निगेटिव नहीं हो सकता फ्रेंड्स ना। ये क्या है, इतने यूनिट प्रोड्यूस करना है, तो आप बोलेंगे माइनस टू यूनिट प्रोड्यूस करेंगे P1 model का, ये तो गलत है ना। आप मैक्स, आप मतलब सबसे लोवेस्ट क्या होगा कि मैं 0 यूनिट प्रोड्यूस करूंगा, मतलब x1 को प्रोड्यूस नहीं करूंगा, यही तो आप मिनिमम कर सकते हैं ना। सो that means यहाँ पे कंडीशन लगता है कि x1 unit जो मैं लिख रहा हूं P1 मॉडल के लिए और x2 यूनिट लिख रहा हूं P2 मॉडल के लिए, ठीक है ना। इनका मिनिमम वैल्यू क्या होगा, जीरो या जीरो से बड़ा, मतलब कम से कम मैं मिनिमम सबसे क्या है कि इसका प्रोडक्शन ही नहीं करूंगा, इसका भी ना करूं तो जीरो के इक्वल हो गया, या फिर आप one unit, two unit, three unit ऐसे आप बात करेंगे। तो यहाँ पे जरूर लिखिए X one X two greater than और इक्वल टू जीरो। मैं समझा पाया कि नहीं फ्रेंड्स, प्लीज बोलिएगा। तो ये है टोटल आपका कंप्लीट एलपी, एलपीपी का फॉर्मेशन, कैसे आप करते हैं। आप जब भी क्वेश्चन आए घबराना नहीं है, ऐसे ही क्वेश्चन बड़ा सा दिखेगा आप घबरा जाते हैं। क्वेश्चन को खूब प्यार से पढ़िएगा, ठीक है ना। और आप देखिएगा कि मेरा मेन ऑब्जेक्टिव फंक्शन क्या है, प्रॉफिट को मैक्सिमाइज, पहले वो पहचान लिया। रिस्ट्रिक्शंस क्या है, तो ग्राइंडिंग का मतलब पर वीक कितने मैं आवर्स यूज कर सकता हूं और पॉलिशिंग का मैं कितने आवर्स यूज कर सकता हूं। क्वेश्चन में के अकॉर्डिंगली मैंने मान लिया कि X1 unit model P1 का, X2 unit model P2 का, और सब कुछ जो इंफॉर्मेशन दिया था उसके अकॉर्डिंगली मैंने ऑब्जेक्टिव फंक्शन बनाया। ऑब्जेक्टिव फंक्शन क्या था, प्रॉफिट को मैक्सिमाइज करना, वो लिख लिया। रिस्ट्रिक्शंस मेरे थे कि चूंकि दोनों प्रोडक्ट्स को बनाने के लिए ग्राइंडिंग आवर्स, ग्राइंडिंग मशीन की भी जरूरत पड़ेगी, पॉलिशिंग मशीन की भी जरूरत पड़ेगी। तो ग्राइंडिंग मशीन का जो कैपेसिटी पर वीक है 40 आवर्स मैक्सिमम, और इसका कितना है 90 आवर्स, तो उसको मैंने यहाँ पे लिखा और अकॉर्डिंगली ये रिस्ट्रिक्शंस बना दिए। और लास्ट में ये जो X1 X2 unit produce कर रहे हैं ना, तो इनकी मिनिमम वैल्यू यही होगी ना कि हम कोई यूनिट ना प्रोड्यूस करें, तो X1 X2 greater than और इक्वल टू जीरो। मैं क्लियरली एक्सप्लेन कर पाया कि नहीं फ्रेंड्स, प्लीज प्लीज बोलिएगा।